अब देखो सेवन्थ क्वेश्चन, भारत की विदेश नीति का निर्माण शांति और सहयोग के सिद्धांतों को आधार मानकर हुआ, लेकिन उन्नीस सौ बासठ उन्नीस सौ बहत्तर की अवधि यानी महज 10 सालों में भारत को 3 युद्धों का सामना करना पड़ा। क्या आपको लगता है कि यह भारत की विदेश नीति की असफलता है अथवा क्या आप इसे अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों का परिणाम मानेंगे? अपने मंतव्य के पक्ष में तर्क दीजिए। देखो, भारत ने जो विदेश नीति अपनाई उसमें शांति और सहयोग की बात करता है वो, पर उन्नीस सौ बासठ से लेकर उन्नीस सौ बहत्तर के बीच में हमारे 3 युद्ध हो गए। तो ये कह रहे हैं कि क्या भारत की विदेश नीति सफल हो पाई जब उसे तीन तीन लड़ाई ही करनी पड़ी? वो तो दोस्ती की बात करता था, भाईचारे की बात करता था, फिर भी उसकी लड़ाई कैसे हो गई? तो बासठ में हमारी चीन से लड़ाई हुई, पैंसठ में पाकिस्तान से, इकहत्तर में फिर दोबारा पाकिस्तान से। तो यही कह रहे हैं ये कि भारत ने अपनी विदेश नीति में दोस्ती, गुटनिरपेक्षता, भाईचारे की बात की, पर फिर भी वो भाईचारा क्यों नहीं रख पाए इन दो देशों से? क्या उसकी विदेश नीति सफल नहीं हुई? अब देखो इसका आंसर, आज़ादी के समय भारत ने अपनी विदेश नीति का निर्माण शांति और सहयोग के सिद्धांतों के आधार पर किया। अर्थात भारत अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सभी देशों के साथ शांति एवं सहयोग चाहता था, परंतु उन्नीस सौ बासठ से लेकर उन्नीस सौ बहत्तर तक भारत को 3 युद्ध लड़ने पड़े, तो इसमें कुछ हद तक भारत की विदेश नीति की असफलता भी मानी जाती है तथा अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों का परिणाम भी। तो जो उन्नीस सौ बासठ से लेकर उन्नीस सौ बहत्तर के बीच में 3 युद्ध हुए हैं, उसमें कुछ हद तक हम मान सकते हैं कि भारत की विदेश नीति थोड़ी बहुत असफल रही और अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों का भी इसमें योगदान रहा। यानी कि जो इंटरनेशनल माहौल था, जैसे कि हमारी जब चाइना से लड़ाई हुई तो भारत और चाइना की डायरेक्ट लड़ाई नहीं थी, वो तिब्बत वाले मामले की वजह से हमारी चाइना से लड़ाई हुई। ठीक है, जब तिब्बत में चाइना ने अटैक किया तो हमने तिब्बत वाले लोगों को जब शरण दी, उसके बाद चाइना ने हमारे ऊपर अटैक किया। ठीक है, तो तिब्बत मुद्दा था भारत और चीन में विवाद का, तो ये प्रॉब्लम हुई थी। ठीक है, तो इसमें अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों का भी योगदान है, सिर्फ भारत की विदेश नीति कमज़ोर नहीं रही, अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों का भी इसमें योगदान रहा। भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपनी विदेश नीति के अंतर्गत सभी पड़ोसी देशों पर विश्वास जताया। उन्होंने भरोसा किया था चाइना पर भी, अपने सभी पड़ोसी देशों पर, परंतु चीन एवं पाकिस्तान ने उस विश्वास को तोड़ दिया। अब हमारी विदेश नीति की गलती नहीं है, चीन ने हमारे साथ पंचशील एग्रीमेंट साइन करके भी हमारे ऊपर हमला किया, तो ये उसने हमारे साथ विश्वासघात किया है। इसी तरह अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों जैसे कि शीत युद्ध ने पाकिस्तान को भारत पर आक्रमण करने के लिए उकसाया और इंटरनेशनल जो क्या चल रहा था मामला, कोल्ड वॉर वाली बात चल रही थी, तो अमेरिका को पता था कि भारत का जो झुकाव है वो रूस की तरफ है, इसीलिए हमेशा पाकिस्तान को सपोर्ट करता था अमेरिका। तो कोल्ड वॉर की सिचुएशन होने की वजह से हमारी लड़ाई हुई है पाकिस्तान की वजह से, क्योंकि अमेरिका ने उसे बहुत उकसाया है। आप आज भी देखते हो पाकिस्तानी आर्मी के पास बहुत सारे अमेरिकन हथियार हैं, तो वो उसी समय पे अमेरिका ने दिए थे, क्योंकि कोल्ड वॉर के टाइम पे जो भी रूस के सपोर्ट में था, अमेरिका उसी का दुश्मन था। तो हम शुरू से जो है थोड़ा सा रूस की तरफ हमारा झुकाव रहा है। अमेरिका ने क्या किया, पाकिस्तान को बहुत उकसाया है युद्ध वगैरह के लिए। हमेशा कहता था पाकिस्तान से तू कर दे लड़ाई शुरू, मैं अपने आप देख लूँगा, ठीक है। तो हर लड़ाई में पाकिस्तान को अमेरिका ने सपोर्ट भी किया। तो यही बातें कह रहे हैं कि केवल जो है विदेश नीति असफल नहीं रही, बल्कि अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियां ऐसी थी जिनकी वजह से हमें युद्ध करने पड़े। मैंने आपको दोनों एग्जाम्पल बता दिए हैं। चीन में क्या सिचुएशन हुई थी, तिब्बत वाली सिचुएशन हुई थी और चीन ने हमारे साथ धोखा किया। हमने पंचशील एग्रीमेंट भी किया था, उसने उसको तोड़ दिया। दूसरा, पाकिस्तान के साथ क्या सिचुएशन हुई, अमेरिका या कोल्ड वॉर की वजह से पाकिस्तान को बार बार उकसाया गया था भारत पर हमले करने के लिए। तो अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियों का भी बहुत बड़ा योगदान रहा इन युद्धों को कराने में। अब देखो एट्थ क्वेश्चन, क्या भारत की विदेश नीति से यह झलकता है कि भारत क्षेत्रीय स्तर की महाशक्ति बनना चाहता है? 1971 के बांग्लादेश युद्ध के संदर्भ में इस प्रश्न पर विचार करें। यानी क्या जो भारत की विदेश नीति है उससे यह दिखता है कि भारत जो है आसपास के देशों पर कब्जा करना चाहता है और एशिया में एक महाशक्ति बनना चाहता है। देखो, भारतीय उपमहाद्वीप का सबसे महत्वपूर्ण एवं शक्तिशाली देश है। यानी कि एशिया में अगर हम बात करें तो चाइना और भारत ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट देश हैं। तो यहाँ पे कह रहे हैं कि भारत एक बहुत इंपॉर्टेंट देश है एशिया में। अतः भारत की विदेश नीति का संचालन इस प्रकार से किया गया है कि भारत भारतीय उपमहाद्वीप में एक महाशक्ति बनकर उभरे। ठीक है, भारत की विदेश नीति ऐसी है, इसमें हर देश को वो सपोर्ट करता है, चाहे इसमें नेपाल हो, बांग्लादेश हो, भूटान हो, पाकिस्तान हो, हर देश को हमने हमेशा सपोर्ट किया है, ठीक है, ताकि हम एक महाशक्ति बन सके। क्योंकि यदि भारत इस क्षेत्र में एक महाशक्ति बनकर उभरता है तो इससे इस क्षेत्र के सभी देशों को लाभ पहुंचेगा। ठीक है, जो नेपाल भूटान है इनको हम आज भी बहुत सारी चीज़ें फ्री में प्रोवाइड करा रहे हैं। तो अगर भारत महाशक्ति बनता है तो सभी देशों का फ़ायदा है उसमें, क्योंकि ये तो बन नहीं सकते नेपाल भूटान तो, ठीक है, ना ही पाकिस्तान बन सकता, इतने बुरे हालात हैं इनके। तो एक तो है चाइना महाशक्ति यहाँ पे और एक हमें ही बनना है दूसरा। तो भारत बहुत बड़ा देश है, तो अगर भारत महाशक्ति बनेगा तो उसके फ़ायदे सभी को होंगे। तथा 1971 के युद्ध से यह बात स्पष्ट हो जा गई है कि भारत एक महाशक्ति बनने की ओर अग्रसर है। और 1971 के युद्ध में क्या हुआ था, हमने पाकिस्तान को हरा दिया था। किसके लिए? बांग्लादेश के लिए। बांग्लादेश वालों पर पाकिस्तान अत्याचार कर रहा था तो हमने लड़ाई लड़ी थी पाकिस्तान से, जिसकी वजह से नया देश बना बांग्लादेश। और यहाँ पे बहुत तगड़ा एग्जाम्पल भारत ने सेट किया। भारत चाहता था उस टाइम पे बांग्लादेश पर कब्जा भी कर सकता था, पर भारत ने बांग्लादेश की आज़ादी की बात की और आज तक कभी भी बांग्लादेश के किसी भी इंटरनल मैटर में कोई भी इंटरफेयर नहीं किया है। तो भारत एक बहुत अच्छा देश है और वो महाशक्ति बन सकता है। अगर वो महाशक्ति बनेगा तो सभी देशों का फ़ायदा ही है। ये बात हमने 1971 के युद्ध में साबित कर दी थी, क्योंकि हमने युद्ध भी लड़ा, पाकिस्तान को हराया भी और हमने बांग्लादेश में इंटरफेयर भी बिल्कुल भी नहीं किया और बांग्लादेश को आज़ादी दिलवाई। अब देखो क्वेश्चन नंबर 9, किसी राष्ट्र का राजनीतिक नेतृत्व किस तरह उस राष्ट्र की विदेश नीति पर असर डालता है। राजनीतिक नेतृत्व का मतलब है यहाँ के नेता जो हैं, तो जो भी नेता होते हैं या प्रधानमंत्री होते हैं या पूरा मंत्रिमंडल होता है, वो किस तरीके से एक देश की विदेश नीति पर प्रभाव डालते हैं। देखो, जिस सोच का आदमी होगा मेन देश में, उसी तरीके की तो देश की विदेश नीति होगी, क्योंकि वही तो विदेश नीति बनाएंगे। तो भारत की विदेश नीति का उदाहरण देते हुए हमें इस बात को बताना है। जो भी पंडित जवाहरलाल नेहरू की विदेश नीति थी उसमें उनकी विचारधारा बिल्कुल साफ रूप से दिखती थी। ठीक है, तो जो भी राजनीतिक नेतृत्व होता है, जैसी उसकी सोच होती है, जैसा उसका काम करने का तरीका होता है, वैसा ही एक देश होता है, वैसे ही उस देश में काम होते हैं। आप देखते हो ना, अलग-अलग नेता का अलग-अलग तरीका होता है काम करने का। तो एक नेतृत्व ही है जो कि अलग-अलग तरीके से देश की नीतियों को चलाता है, अलग-अलग तरीके से देश की नीतियाँ निर्धारित होती हैं। देखो, अब विदेश नीति के निर्माण में उस देश के राजनीतिक नेतृत्व का सर्वाधिक प्रभाव पड़ता है, यानी कि बहुत मेन रोल रहता है वहाँ के नेताओं का। राजनीतिक नेतृत्व की विचारधारा के आधार पर ही देश की विदेश नीति का निर्माण होता है, यानी जैसे नेता होते हैं और जैसी उनकी विचारधारा होती है, उसी के आधार पर देश की क्या बनती है, विदेश नीति बनती है। उदाहरण के लिए भारतीय विदेश नीति पर इस राष्ट्र के महान नेताओं के व्यक्तिगत तत्वों का भी प्रभाव पड़ा है, यानी भारत पर यहाँ के महान नेताओं का जो पर्सनल चीज़ें थी, पर्सनल फैक्टर थे, जैसे उनकी पर्सनल विचारधारा थी, उसका भी प्रभाव पड़ा है। पंडित नेहरू के विचारों से हमारी विदेश नीति पर्याप्त प्रभावित हुई है। शुरू के सालों में नेहरू जो है वही पीएम थे और कई सालों तक वो पीएम रहे, तो हमारी विदेश नीति में जवाहरलाल नेहरू का बहुत बड़ा योगदान है। पंडित नेहरू साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद व फासिस्टवाद के घोर विरोधी थे। वे समस्याओं का समाधान करने के लिए शांतिपूर्ण मार्ग के समर्थक थे। तो नेहरू ना तो साम्राज्यवाद को सपोर्ट करते थे, ना उपनिवेशवाद को और ना ही फांसीवाद को, यानी कि बिल्कुल जो एक, एक ही सरकार का रूल होता है उस चीज़ की वो बात नहीं करते थे। वो लोकतंत्र की बात करते थे और शांति की बात करते थे। वह मैत्री यानी कि दोस्ती, सहयोग तथा सह अस्तित्व के पोषक थे, यानी कि आपस में दोस्ती, प्यार, प्रेम, एक दूसरे की हेल्प करने की वो बात करते थे। साथ ही अन्याय का विरोध करने के लिए शक्ति प्रयोग के समर्थक थे। साथ ही अगर हमें किसी गलत बात का विरोध करना पड़े तो वहाँ पे शक्ति दिखानी भी ज़रूरी है, इस बात का भी नेहरू समर्थन करते थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने अपने विचारों द्वारा हमारी विदेश नीति के ढांचों को ढाला, यानी जैसे उनके विचार थे वैसी ही भारत की विदेश नीति बनी। पाणिकार जैसे महान नेताओं के विचारों ने भी हमारी विदेश नीति को प्रभावित किया है। ठीक है, जो पाणिकार हैं, ऐसे ऐसे लीडर हुए हमारे देश में, तो उनकी नीतियों का हमारे देश पर बहुत प्रभाव पड़ा है।
स्वर्गीय शास्त्री जी व भूतपूर्व प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी के काल में हमने अपनी विदेश नीति के मूल तत्वों को कायम रखते हुए इसमें व्यवहारिक तत्वों का भी प्रयोग किया है। यानी कि जो शास्त्री जी हैं, इंदिरा गांधी जी हैं, उन्होंने भी अपने हिसाब से चीज़ों को बदला, ठीक है, पर हमेशा भारत में मूल तत्व यानी जो उसकी मेन बातें हैं, जैसे कि गुटनिरपेक्षता हुई, शांति हुई, दोस्ती हुई, इन चीज़ों को हमेशा भारत ने बनाए रखा है। तो आप ये बात देखते हो ना, जैसा नेता होता है देश की पॉलिसीज़ भी वैसी ही होती हैं। तो जैसे अब राहुल गांधी के काम करने के तरीके में और प्रधानमंत्री मोदी के काम करने के तरीके में अंतर है ना, हर आदमी के काम करने के तरीके में अंतर होता है। तो यही इस क्वेश्चन में पूछा गया था कि राजनीतिक नेतृत्व यानी कि देश के नेता किस तरीके से विदेश नीति को प्रभावित करते हैं। तो बिल्कुल प्रभावित करते हैं, जैसे नेता होते हैं, जैसे उनके विचार होते हैं, जैसे उनकी सोच होती है, देश की विदेश नीति पर वो पूरे तरीके से प्रभाव डालते हैं। तो ये हमारी वीडियो यहाँ पे ख़त्म होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को आप लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने सभी दोस्तों तक इन वीडियोस को शेयर ज़रूर करो। इस चैनल पे मैंने आपको पहले तो एनिमेटेड वीडियोज़ से आपको सारा सिलेबस कवर कराया है, उसके बाद आपके लिए NCERT questions की वीडियो बनाई है, इसके अलावा जो भी Previous Year इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते थे उनकी वीडियो बनाई है। तो मैंने हर चीज़ वो बनाई है जो भी आपके सिलेबस में आएगी, जो भी आपके एग्ज़ाम में आएगी। तो आप अच्छे से पढ़ते रहो, अच्छे से मेहनत करते रहो और अगर आपको हमारी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो इन वीडियोज़ को लाइक आप ज़रूर करो।